24 घंटे में तुर्की में तीन शक्तिशाली भूकंप आए, जिसमें 2,300 से अधिक लोग मारे गए। भूकंप पहला सात डॉट आठ तीव्रता का भूकंप तुर्की के प्रमुख शहरों को समतल कर गया। दूसरा सात डॉट पाँच तीव्रता का भूकंप आज शाम दक्षिण पूर्व तुर्की में आया। सोमवार को लगभग एक सदी में तुर्की और सीरिया में आए सबसे शक्तिशाली भूकंप में 2,300 से अधिक लोग मारे गए, उन्मत्त बचाव प्रयासों को प्रेरित किया और ग्रीनलैंड के रूप में दूर तक महसूस किया गया। सात डॉट आठ तीव्रता के भूकंप, जिसके बाद दर्जनों आफ्टरशॉक्स आए, ने सीरिया के गृहयुद्ध और अन्य संघर्षों से भागकर लाखों लोगों से भरे क्षेत्र में प्रमुख तुर्की शहरों के पूरे हिस्से को नष्ट कर दिया। बचावकर्मियों ने जीवित बचे लोगों की तलाश में मलबे को वापस निकालने के लिए भारी उपकरणों और अपने नंगे हाथों का इस्तेमाल किया, जिन्हें वे कुछ मामलों में मलबे के नीचे मदद की गुहार लगाते सुन सकते थे। तुर्की के शहर कहामनमारस में एक रिपोर्टर मेलिसा सलमान ने कहा, मैं हिलने की आदी हूँ क्योंकि मैं एक भूकंप क्षेत्र में रहती हूँ। तेईस वर्षीय एएफपी ने कहा, लेकिन यह पहली बार था जब हमने कभी ऐसा कुछ देखा था। हमने सोचा कि यह दुनिया का अंत था। सीरिया के राष्ट्रीय भूकंप केंद्र के प्रमुख रायद अहमद ने इसे केंद्र के इतिहास में दर्ज सबसे बड़ा भूकंप कहा। राज्य मीडिया और चिकित्सा स्रोतों के अनुसार सीरिया के विद्रोही और सरकार नियंत्रित क्षेत्रों में कम से कम 810 लोग मारे गए, जबकि तुर्की के अधिकारियों ने एक हज़ार चार सौ अट्ठानवे लोगों की मौत की सूचना दी। प्रारंभिक भूकंप के बाद 50 से अधिक आफ्टरशॉक्स आए, जिनमें 7.5 और 6 तीव्रता के झटके शामिल थे, जिसने सोमवार दोपहर को इस क्षेत्र को झटका दिया क्योंकि यह खोज और बचाव कार्यों के बीच में था। तुर्की में सदमे में बचे लोग अपने पजामे में बर्फ से ढकी सड़कों पर भागे। बचावकर्मियों को क्षतिग्रस्त घरों के मलबे के माध्यम से अपने हाथों से खुदाई करते हुए देखा। तुर्की के मुख्य रूप से कुर्द शहर दियारबाकिर में जीवित बचे मुहितिन ओराक्सी ने एएफपी को बताया, मेरे परिवार के सात सदस्य मलबे के नीचे हैं। मेरी बहन और उनके तीन बच्चे हमारे साथ हैं। उनके पति, ससुर और सास भी मौजूद हैं। सर्दियों के बर्फीले तूफान ने प्रमुख सड़कों को बर्फ और बर्फ से ढक दिया, जिससे बचाव मुश्किल हो गया। अधिकारियों ने कहा कि भूकंप ने क्षेत्र में तीन प्रमुख हवाई अड्डों को निष्क्रिय कर दिया, जिससे महत्वपूर्ण सहायता का वितरण जटिल हो गया। तुर्की में पिछला सात दशमलव आठ तीव्रता का भूकंप उन्नीस सौ उनतालीस में आया था, जिसमें पूर्वी एर्जिंकन प्रांत में तैंतीस हजार लोग मारे गए थे। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक पहला भूकंप तुर्की के शहर गाजियांटेप के पास करीब 18 किलोमीटर 11 मील की गहराई में सुबह चार बजकर सत्रह मिनट बजे आया, जिसकी आबादी करीब 20 लाख है। डेनमार्क के भूवैज्ञानिक संस्थान के अनुसार तुर्की में भूकंप के 8 मिनट बाद मुख्य भूकंप के झटके ग्रीनलैंड के पूर्वी तट पर पहुंचे। सीरियाई भूकंप से बचे ओसामा अब्देल हामिद ने कहा कि जब झटके शुरू हुए तो उनका परिवार सो रहा था। मैंने अपनी पत्नी और बच्चों को जगाया और हम दरवाजे की ओर भागे, उन्होंने समझाया। जब हमने इसे खोला तो पूरा ढांचा ढह गया। सीरिया के नागरिक सुरक्षा के एक प्रवक्ता के अनुसार टीमें फंसे हुए लोगों को बचाने के लिए हाथ पांव मार रही है। इस्माइल अलबदल्लाह ने कहा, उत्तर पश्चिमी सीरिया में विभिन्न शहरों और गांवों में कई इमारतें ढह गई हैं। कई परिवार अभी भी मलबे के नीचे दबे हुए हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ और रूस सभी ने तुरंत अपनी संवेदना व्यक्त की और सहायता की पेशकश की। यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने तुर्की को आवश्यक सहायता की पेशकश की है, जिसके लड़ाकू ड्रोन कीव को रूसी आक्रमण से लड़ने में सहायता कर रहे हैं। तुर्की टेलीविजन पर प्रसारित तस्वीरों में दिखाया गया है कि बचावकर्मी सीरियाई सीमा से सटे लगभग सभी प्रमुख शहरों के शहरी केंद्रों और रिहायशी इलाकों में मलबे की खुदाई कर रहे हैं। भूकंप के उपकेंद्र के पास कहारनमारस और गाजियांटेप के बीच सबसे ज्यादा तबाही हुई, जहां गिरने वाली बर्फ के नीचे पूरे शहर के ब्लॉक खंडहर में पड़े हैं। माल्टाया प्रांत में तेरहवीं शताब्दी की एक प्रसिद्ध मस्जिद आंशिक रूप से ढह गई, जैसा कि 28 अपार्टमेंट वाली 14 मंजिला इमारत में हुआ था जिसमें बानवे लोग रहते थे। अन्य शहरों में सोशल मीडिया पोस्ट में दिखाया गया है कि गाजियांटेप में रोमन सेनाओं द्वारा निर्मित 2200 साल पुराना पहाड़ी महल खंडहर में पड़ा हुआ है। इसकी दीवारें आंशिक रूप से उखड़ रही हैं। दियारबकीर में एक चपटी इमारत के सामने एनटीवी टेलीविजन पर एक बचावकर्ता को कहते हुए सुना गया, हमें इधर-उधर आवाजें सुनाई देती हैं। मलबे के नीचे 200 लोग हो सकते हैं। सीरियाई स्वास्थ्य मंत्रालय ने अलेप्पो, लताकिया, हमा और टार्टस में क्षति की सूचना दी, जहां रूस ने एक नौसैनिक अड्डा किराए पर लिया था। उत्तरी सीरिया में एएफपी संवाददाताओं के अनुसार जमीन हिलने के बाद डरे हुए निवासी अपने घरों से भाग गए। त्रासदी से पहले ही सीरिया के पूर्वयुद्ध वाणिज्यिक केंद्र अलेप्पो में इमारतें युद्धकालीन निगरानी की कमी के कारण बिगड़ती बुनियादी सुविधाओं के कारण अक्सर ढह गई। एहतियात के तौर पर अधिकारियों ने पूरे क्षेत्र में प्राकृतिक गैस और बिजली की आपूर्ति बंद कर दी, साथ ही दो सप्ताह के लिए स्कूलों को बंद कर दिया। यूनाइटेड किंगडम में ओपन यूनिवर्सिटी के भूकंप विशेषज्ञ डेविड रॉथरी कहते हैं, आफ्टरशॉक्स का आकार, जो ज्यादातर ऊर्जा में कमी के बावजूद दिनों तक जारी रह सकता है, यह खोज और बचाव कार्यों को खतरनाक बनाता है। तुर्की ग्रह पर सबसे सक्रिय भूकंप क्षेत्रों में से एक में स्थित है। 1999 में 7.4 तीव्रता के भूकंप ने तुर्की के डुसे क्षेत्र में तबाही मचाई, जिसमें इस्तांबुल में लगभग 1000 सहित 17,000 से अधिक लोग मारे गए। विशेषज्ञों ने लंबे समय से चेतावनी दी है कि एक बड़ा भूकंप इस्तांबुल को तबाह कर सकता है, जो 16 मिलियन लोगों का महानगर जर्जर आवास के साथ है। इससे होने वाले नुकसान की भविष्यवाणी करना मुश्किल है। कृपया इस समय किसी को अपमानित न करें। कृपया हमारी संस्कृति या विनम्र स्वभाव को बनाए रखें और सोशल मीडिया के किसी भी वर्ग पर सभ्य टिप्पणी करें। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री ने भी भारत की ओर से पूर्ण सहायता की पेशकश की है। हमें अपनी मानवीय निस्वार्थता और प्रत्येक मनुष्य के प्रति चिंता प्रदर्शित करने के लिए इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए।